हेलो गाइज आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को मदरबोर्ड के बारे में बताने वाला हूँ मतलब मदरबोर्ड है क्या? मदरबोर्ड के कौन-कौन से फंक्षन है और मदरबोर्ड कौन-कौन से कंपोनन से एक दूसरे से जोड़ा रहता है आज इसके पूरी डिटेल्स के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ अगर दोस्तो आपने कभी भी आपके घर में जो PCA अगर रिपेर करने के लिए अगर खोला रहेगा तो उसमें जो आपको जो नजर आता है बोर्ड रहता है उसको बहुत सारे कंपोनन से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं उसको यह दोस्तो हम मदरबोर्ड कहते हैं अगर आपने खोला रहेगा देखा रहेगा तो आपको मालुम रहेगा कि उसको मदरबोर्ड कहते हैं तो दोस्तो चले देखते हैं कि Motherboard है क्या तो दोस्तो अगर हमारे चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी दोस्तो सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक करके हमारे चैनल सब्सक्राइब किया दीजिए क्योंकि ऐसे वीडियो में आपके लाता रहता तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि motherboard है कि तो दोस्तों एक motherboard किसी भी computer का एक backbone होता है यह एक ऐसा link होता है जिसे की सारे components एक दूसरे से जुड़ से जाते हैं मानों कि एक hub का काम कर रहा हो जिसे की computer के दूसरे device आपस में connect होते हैं यह किसी user के जरूरत के अनुसार दोस्तों अलग-अलग formation में आते हैं जिसे की उसके जरूरत budget और speed में feedback सकें मुख्य रूप से देखें दोस्तों तो यह एक PCB मतलब printed circuit board ही है जो की computer के webinar components को hold करता है जैसे की computer hold करता है जिसे की computer कारेशम हो सके component जैसे की मतलब समझो की CPU है, RAM है, Hardix है यह component है जैसे की TV card, graphic यदि सब को फेले motherboard के साथ connect किया जाता है motherboard ही function enable करता है कि सभी को उचित power supply जाए ताकि वो ढंग से अपना काम कर सके मतलब उचित काम कर सके तो दोस्तो अगर आपने जो motherboard देखा रहेगा तो उसमें बहुत सारे parts रहते है उसमें आपको समझ में थोड़ा time लगेगा लेकिन एक बार समझ जाएंगे तो आपको पूरा motherboard समझ में जाएगा कि कौन से part को क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं तो आपको अगर देखेंगे तो आपको मालूँच चल जाएगा तो दोस्तो अभी हम motherboard के function देखते हैं तो उसमें दोस्तो फर्स्ट है components hub motherboard एक backbone की तरह काम करता है किसी भी computer का जिसमें computer के दूसरे parts जैसे cpa, ram है और hard disk को install किया जाता है दूसरा है दोस्तो slot for external peripherals motherboard एक platform की तरह भी काम करता है जिससे की बहुत सारे expansion slot को ये available करवाता है जिसमें जिससे हम नए device और interface यहां install कर सके अभी तीसरा है दोस्तो power distribution है इसमें दोस्तो motherboard की मदद से computer की दूसरे components को power supply किया जाता है मतलब motherboard से दूसरे components से उसको power supply किया जाता है और fourth दोस्तो data flow तो इसमें दोस्तो motherboard एक communication hub की तरह काम करता है जिसके दोरह सारे peripherals connect होते है या motherboard से control करता है कि सारे peripherals अपने बीच ठीक ढंग से communicate हो सके और motherboard data traffic को manage करता है और जो fifth number पे है दोस्तो five number पे है BIOS तो दोस्तो आपको BIOS को तो full power मालूम रहेगा basic input output system इसमें दोस्तो motherboard पकड़ के रखता है read only memory को मतलब BIOS जो की जरूरत पड़ता है कि computer को boot up करने के लिए BIOS की मतलब जरूरत पड़ती है उसकी boot up करने के लिए तो इससे पता चलता है कि motherboard की मदद से computer start होता है तो दोस्तों motherboard में तो बहुत सारे आपको फार्स देखने के लिए मिल जाएगा अगर आप उसको अच्छे से देखेंगे उसके part के बारे में जान लेंगे तो आपको उसके मालूम चलेगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है अगर हमारे ये motherboard का आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले